Welcome student, welcome to our YouTube channel technical math Guruji. तो आज हम एप्लीकेशन ऑफ साइमल्टेनियस इक्वेशन देखेंगे, यानी कि साइमल्टेनियस इक्वेशन का हमारे डे टू डे लाइफ में क्या यूज होता है। अगर आपने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, क्योंकि साइमल्टेनियस इक्वेशन क्वेश्चन के अंदर दिए जाते हैं, हमें साइमल्टेनियस इक्वेशन बनाने पड़ते हैं इनसे और उसको सॉल्व करना पड़ता है। तो साइमल्टेनियस इक्वेशन को सॉल्व करने के हमने मेथड देखे वाले हैं कि एलिमिनेशन मेथड है, उसके बाद ग्राफिकल मेथड है, क्रैमर्स रूल है। तो ये आप वीडियोस देख लीजिए, पुराने वाले वीडियोस हमारे। तो ये एक्सरसाइज आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आने वाली है, बिल्कुल सिंपल एंड इजी है। अब आपको क्या करना है स्टूडेंट कि ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ने के बाद इसके अंदर जो भी सेंटेंसेस दिए गए हैं, जो भी कंडीशंस दिए गए हैं, उन कंडीशन से आपको साइमल्टेनियस इक्वेशन फॉर्म करना है। जैसे कि first question practice set number 1.5 का, टू नंबर्स डिफर बाय थ्री, यानी कि दो नंबर का डिफरेंस थ्री है, ओके? यानी कि first number minus second number is equal to three. The sum of twice the smaller number and thrice the greater number is 19। जो स्मॉलर नंबर है उसका अगर हम ट्वाइस करते हैं और जो ग्रेटर नंबर है उसका हम थ्राइस करते हैं और उसके बाद दोनों का हम क्या कर देते हैं, सम करते हैं, तो हमें 19 मिलता है। तो पहली कंडीशन क्या है, टू नंबर्स डिफर बाय थ्री। तो मैं इसे कंडीशन आपको लिखकर आपको समझाता हूँ। Two numbers differ by three, okay, दो नंबर के दरमियान का डिफरेंस थ्री है। तो अब हम क्या करेंगे कि ग्रेटर नंबर को x सपोज करेंगे और स्मॉलर नंबर को y सपोज करेंगे। तो मैं लिखूंगा let greater number be x and smaller number be y, ठीक है। अब इन दोनों का डिफरेंस करेंगे, यानी कि आपको बाय फर्स्ट कंडीशन आप लिखेंगे, बाय फर्स्ट कंडीशन आपको मिल जाएगा कि दो नंबर का डिफरेंस, यानी कि दोनों का डिफरेंस करते हैं, दोनों का माइनस करते हैं, अपने को मिलता है कितना, थ्री। इसको हम बोलेंगे इक्वेशन नंबर वन। स्टूडेंट ये जो सेंटेंस मैंने लिखा है two number differ by three, आपको आंसर में आप नहीं भी लिखे तो चलेगा, तो आपको मैं समझाने के लिए ये यूज किया हूँ। Okay, let greater number be x and smaller number be y, by first condition x minus y is equal to three. अब नेक्स्ट देखिए, the sum of the twice of the smaller number, यानी कि स्मॉलर नंबर क्या है y, और उसका ट्वाइस करेंगे यानी कि टू से मल्टीप्लाई करेंगे। ग्रेटर नंबर क्या है x है, और ग्रेटर नंबर का क्या करना है आपको, थ्राइस करना है, तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। अब दोनों का सम करना है, तो दोनों का सम करने के बाद आपको मिलता है 19। तो हमारी कंडीशन ये हो जाएगी, तो मैं लिख by second condition three x plus two y is equal to nineteen. Second condition के हिसाब से two three x plus two y is equal to nineteen, यानी कि इनका सम 19 है। अब ये हमारी दूसरी इक्वेशन मिल गई है, इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू दोनों को ऑब्जर्व कीजिए। इन दो इक्वेशन को हमें सॉल्व करना है, एक्स और वाई के वैल्यूज मालूम करना है। जब हम एक्स मालूम करते हैं तो हम ग्रेटर नंबर मालूम करेंगे, जब हम वाई मालूम कर रहे हैं तो हम स्मॉलर नंबर मालूम कर रहे हैं, ठीक है। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर y का कोफिशिएंट 2 है और यहाँ पर y का कोफिशिएंट कुछ भी नहीं है, मतलब 1 है। तो मैं क्या करता हूँ, इक्वेशन नंबर 1 को 2 से मल्टीप्लाई करता हूँ। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, multiply equation 1 by 2। Equation 1 को 2 से मल्टीप्लाई करने पर तो ये हो जाएगा two x minus two y is equal to two three ज़ा सिक्स। इसको हम बोलेंगे इक्वेशन नंबर 3। अब इक्वेशन नंबर 2 और 3 को ऑब्जर्व कीजिए, क्योंकि हमें एक टर्म एलिमिनेट करना है। तो हम इन दोनों का क्या करेंगे, देखिए अगर हम इनका एडिशन करते हैं तो टू वाई प्लस का टू वाई माइनस का ये एलिमिनेट हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, मैं यहाँ पर लिखता हूँ add equation 2 and equation 3। Equation 2 और 3 को हम ऐड करेंगे तो इक्वेशन 2 क्या है, three x plus two y is equal to nineteen और इक्वेशन 3 क्या है, two x minus two y is equal to six. चलिए जब हम ऐड करते हैं तो ये प्लस का टू वाई माइनस का टू वाई ये हो गया कैंसिल, बन गया zero. Three x plus two x आपको मिल गया five x is equal to nineteen plus six ये मिल गया twenty five. Then x is equal to what, then x is equal to 25 upon 5, then x is equal to 5 one the 5, 5 five the 25, x का वैल्यू मिल गया आपको। हम लिखेंगे x is equal to 5। आपको क्या करना है, x का वैल्यू किसी एक इक्वेशन के अंदर रखना है। तो मैं क्या करता हूँ, x का वैल्यू इक्वेशन नंबर 1 में रखता हूँ। Put x is equal to 5 in equation 1। Equation 1 के अंदर रखेंगे। इक्वेशन 1 क्या है देखिए student, x minus y is equal to 3, this is our equation number 1। Then x का वैल्यू आपको रखना है 5 minus y is equal to 3, then minus y is equal to 3, and this 5 will become minus 5 if it goes to the right hand side of the equal to sign. Then minus y is equal to 5 minus 3 करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस टू, प्लस टू नहीं मिलेगा बच्चों, माइनस टू मिलेगा। अब देखिए माइनस साइन माइनस साइन ये कैंसिल हो गया, देन y का वैल्यू मिल गया आपको 2। तो x का वैल्यू आपको मिल गया 5 और y का वैल्यू मिल गया आपको 2। x और y मालूम करना था, x और y को हम क्या सपोज करे थे कि x is the greater number and y is the smaller number. अब क्वेश्चन में आपको क्या मालूम करना है, फाइंड द नंबर्स, है ना, नंबर्स मालूम करना है। नंबर्स हम मालूम कर चुके हैं, x is equal to 5 and y is equal to 2। तो आप लिखेंगे the numbers are 5 and 2। Okay, this is the answer. अब हम एक्सरसाइज नंबर 1.5 का क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करेंगे। Complete the following. I am a rectangle and the length and breadth of rectangle is given and we have to find out the values of x and y and as well as perimeter and the area of this rectangle. Suppose ABCD is a rectangle and the length of ABCD, AD is a length 2x plus y plus 8। तो हम एक रेक्टेंगल बना लिए और उसकी लेंथ लिख ले रहे हैं 4x minus y and AB, length of AB is 2y and length of CD is x plus 4. Student, we know the property of rectangle. What is the property? Opposite sides of rectangle is equal. We have to use this property. इस प्रॉपर्टी का यूज करके हमें दो linear equation in two variable बनाना है, यानी कि साइमल्टेनियस इक्वेशन बनाना है। फिर उन दोनों को हम सॉल्व करेंगे, तब जाकर हमें x और y का वैल्यूज मालूम होगा और उसके बाद हम फिर साइड्स मालूम करेंगे, साइड से यानी कि लेंथ मालूम करेंगे, ब्रेड्थ मालूम करेंगे और फिर उसके बाद एरिया ऑफ रेक्टेंगल मालूम करेंगे एंड पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल मालूम करेंगे। This is the procedure. तो first of all AD is equal to BC because sides of opposite sides of rectangle is equal. तो मैं लिख लेता हूँ opposite sides of rectangle is equal. जब इक्वल है तो AD is equal to BC and AB is equal to C। तो इससे हमें एक, एक Linear equation मिलेगी और इससे हमें एक Linear equation मिलेगी। तो सबसे पहले AD is equal to BC इसको हम लेते हैं। तो AD का जो लेंथ है 2x plus y plus eight is equal to BC है 4x minus y। इससे हम क्या करेंगे, एक linear equation in two variable बनाएंगे। तो मैं क्या करता हूँ, 2x as it is लिखता हूँ, इस 4x को हम इक्वल टू साइन के इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस फोर एक्स और ये y इधर ही रहेगा प्लस y, इस y को इक्वल टू साइन के जब इधर लाएंगे तो ये प्लस y हो जाएगा माइनस y से, और इस 8 को जब इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा minus eight. Then two x minus four x ये मिल गया अपने को minus two x, y plus y two y is equal to minus eight. Now observe this equation minus two x plus two y is equal to minus eight. तो इस इक्वेशन को अगर हम दो से डिवाइड कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो हम लिखेंगे divide both the side by two. तो ये हो जाएगा minus two x upon two, okay, plus two y upon two is equal to minus eight upon two. Then two one ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट। तो क्या मिल गया हमें, minus x plus y is equal to minus four. Now name it to equation number one. इसको हम इक्वेशन नंबर वन का नाम देंगे। नाउ दूसरी इक्वेशन हमें बनानी है, दूसरी इक्वेशन हमें बनानी है A B is equal to C D से। ओके, तो A B is equal to C D, A B is equal to C D. A B का वैल्यू है टू वाई और सी डी का वैल्यू है एक्स प्लस फोर। तो इस इक्वेशन को थोड़ा सा सिंपल करेंगे स्टूडेंट। मैं क्या करता हूँ, इस टू वाई को इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड लाता हूँ तो एक्स माइनस टू वाई हो जाएगा, और इस फोर को इक्वल टू साइन के लेफ्ट हैंड साइड लाता हूँ तो ये हो जाएगा minus four. Then our equation will become x minus two y is equal to minus four. Clear है यहाँ तक? इसको हम बोलेंगे equation number two. Now observe equation number one and equation number two. This is equation number one and this is equation number two. अगर हम इन दोनों का एडिशन कर देते हैं तो ये माइनस एक्स प्लस एक्स ये रिमूव हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। तो हम लिखते हैं add equation one and two. Equation one और टू को ऐड करेंगे। Equation one is minus x plus y is equal to minus four. Equation two is x minus two y is equal to minus four. Clear है यहाँ तक स्टूडेंट? इसको हम ऐड करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर plus x minus x will become zero. Then minus two y plus y, अगर माइनस टू वाई में से वाई अगर हम माइनस करेंगे देन माइनस वाई मिलेगा। Minus four minus four it is minus eight. This minus minus sign get plus, then y is equal to eight. Clear है स्टूडेंट? वाई का वैल्यू हमें मिल गया है eight. Now find out the value of x. अगर हम क्या करेंगे, y का वैल्यू एट किसी एक इक्वेशन में रखेंगे, इक्वेशन वन में रखेंगे, इक्वेशन टू में रखेंगे तो हमें x का वैल्यू मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे, y का वैल्यू 8 इक्वेशन नंबर 1 में लिखेंगे। तो equation number 1 is minus x plus y is equal to minus four, y का वैल्यू रखना 8, then minus x plus eight is equal to minus 4, then minus x is equal to minus 4, this plus 8 will become minus 8, then minus x is equal to minus 12, this minus minus get plus, then x is equal to 12। तो आपको x का वैल्यू मिल गया है 12 और y का वैल्यू मिल गया है 8। तो this is the first task, find the value of x and y। X और y के वैल्यूज मालूम करने के बाद हमें मालूम करना है पेरीमीटर एंड एरिया, और पेरीमीटर एरिया मालूम करने के लिए इस रेक्टेंगल का लेंथ और ब्रेड्थ मालूम करना है। तो रेक्टेंगल का अगर हम लेंथ देखेंगे तो देखिए बच्चों, रेक्टेंगल का लेंथ यहाँ पर मैं बता रहा हूँ two x plus y plus eight, this is the length, two x plus y plus eight. अब हमें क्या करना है, x के और y के वैल्यूज पुटअप करना है। तो two into twelve plus eight plus eight, यह हमें लेंथ मालूम हो रही है twenty four plus eight plus eight, then तो लेंथ हो जाएगी 40। नाउ ब्रेड्थ मालूम करना है, breadth is equal to two y, breadth जो है वो टू वाई है, breadth is equal to two y, then two into y का वैल्यू है 8, then two into eight sixteen, ये आपको मिल गई है ब्रेड्थ। तो पेरीमीटर और एरिया मालूम करने के लिए आपको लेंथ और ब्रेड्थ मालूम करना पड़ेगा। तो लेंथ भी मालूम हो गई है और ब्रेड्थ भी मालूम हो गई है। अब हम पेरीमीटर मालूम करेंगे एज वेल एज एरिया मालूम करेंगे। तो फॉर्मूला है perimeter of rectangle is equal to, यहाँ पर हम लिखेंगे perimeter of rectangle is equal to two into length plus two into breadth. Length का हम लिखेंगे L और ब्रेड्थ का B लिखेंगे। देन 2 इंटू लेंथ है 40 plus 2 into breadth, breadth है 16, तो ये हो जाएगा 2 इंटू 40 80 प्लस 32। 80 में 32 अगर हम प्लस करेंगे तो आपको मिलेगा 112। अब इसके साथ हम सेंटीमीटर मीटर वगैरह तो नहीं है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे 112 unit. Now we will find the area of rectangle. तो हम लिखेंगे एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज, अब फॉर्मूला आपको मालूम है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, लेंथ है 40 और ब्रेड्थ है 16। चलो 640 को 16 से अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे you will get 640 square unit. Okay, तो आप फाइनल आंसर लिखेंगे the perimeter of rectangle is 112 unit and the area of rectangle is 640 square unit. This is the answer. इस तरह हमने स्टूडेंट प्रैक्टिस सेट नंबर 1.5 के क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 देख लिए हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये दोनों भी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो आप इस वीडियो को गौर से देखिए और जहां कहीं भी आपको समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप लाइक करते हैं तो हमें और मोटिवेशन मिलेगा और ज़्यादा वीडियोस बनाने के लिए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching our videos.